इस कहानी में हम एक ऐसे बुड़े को देखेंगे जो एक नमबर का ठरकी होता है और वो किसी बुड़ी औरत को क्या बारा साल की लड़की को भी नहीं छोड़ता मुवी के स्टार्ट होते ही हम चारली नाम के बंदे को देखते हैं यहाँ पर वो एक स्टेज पर खड़ा होकर अपने थौट शेयर कर रहा था वो एक पोईट है वो कहता है हमें अपनी सबी चीजों को एक स्टाइल में करना चाहिए एक्चॉल में चारली को यहाँ के मैनेज ने इन्बाइट किया था इस पीच देने के बाद नशे की हालत में वो अपने होटल में जाता है उसके कमरे में एक छूटी लड़की थी चारली के पूचने पर वो से बताती है मैं अपने घर से भाग कर आई हूँ और मुझे अपने कमरे से बाहर मत निकालना चारली के होने पर जब चारली उटता है तब वो देखता है वो छोटी लड़की उसके सारे पैसे लेकर हवा हो चुकी है इसके बाद चारली बहुत मुझकिल से एक बस की टिकट खरीद कर अपने शहर पहुंचता है जहां पर हमें पता जलता है वो एक छोटे से लौज में एक कमरे म लेकिन चारली उससे कहता है अब तुम मेरी बाइफ नहीं हो और तुम मुझसे ऐसे बात नहीं कर सकती लेकिन विकी वहां से जाते टाइम चारली की बियर बॉटल्स को खिड़की से बाहर फेक देती है क्योंकि डॉक्टर ने उससे सराप पीने से मना किया था यहां पर हमे देखकर पता चलता है चारली की Financial Condition ठीक नहीं है अगलेदिन हम देखते हैं चारली एक प्रोस्ट्यूटा पीछा करने लगता है वो उसके पीछे पीछे एक बस में चला जाता है और उसे अपनी तरफ अट्रेक्टुक करने लगता है अट्रेक्ट करने में वह कामियाब भी हो जाता है लास्ट में चारली एक कालोनी में पहुंचता है जहां पर उसे समझ में नहीं आ रहा था कि इन सब घरों में उस प्रोस्ट्रिटूट का घर कौन सा है इसके बाद हम देखते हैं चारली गलती से एक मोटी के घर में गुश जाता है जहां पर वो मोटी चारली को देखकर चिलाने लगती है चारली उसे कुछ पैसे देखकर उस प्रोस्टिट्यूट का पता पूँचने लगता है मोटी चारली को उसका पता बता देती है और उसे कहती है तुम कभी भी यहां पर आ सकते हो इसके बाद चारली उस प्रोस्टिट्यूट के घर पहुँचता है और उसकी खुदाई करता है चारली के पूँचने पर वो प्रोस्टिट्यूट अपना नाम लिली बताती है चारली को भूक लगने लगी थी तब ही लिली कहती है तुम फ्रेश हो जाओ तब तक मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लाती हूँ इसके बाद चारली नहा रहा था और दूसरी तरफ लिली पुलिस को बुला कर कहती है यही वो आदमी है जो मेरे साथ जबरदस्ती इंटीमेट हुआ था पुलिस उसे पकड़ लेती है इसके बाद हम देखते हैं अगले दिन चारली छूट जाता है और फिर वो एक बार में कश्मीरा नाम की प्रोस्टिटूट से मिलता है जो दिखने में काफी खुबसूरत और यंग थी और वो अपनी लाइफ से बिलकुल भी खुश नहीं थी चारली उसे अपने घर ले जाता है इसके बाद कश्मीरा अपने कपड़े उतार का देने के लिए बिलकुल रेडी थी लेकिन चारली पूरी रात अपना काम करने में बिजी था लेकिन सुबह होते ही चारली ड्रिंक करते हुए कश्मीरा की जमकर वा जाता है शाम होने के बाद कश्मीरा फिर से चारली के पास आती है लेकिन चारली कहता है अभी मैं मूड में नहीं हूँ तब ही कश्मीरा उसे कुछ पैसे देते हुए अपनी खुदाई करने के लिए कहती है इसके बाद हम देखते हैं रात में कश्मीरा चारली को पुलिस इस्टेशन से कॉल करती है क्योंकि कश्मीरा को कुछ पुलिस वालों ने पकड़ लिया था अगली सुबह चारली कश्मीरा को जेल से छुडबा लेता है इसके बाद कश्मीरा वहां से चली जाती है फिर चारली मन ही मन में सोचने लगता है अब उसे कश्मीरा की आदत लग चुकी है और ये उसके लिए अच्छा नहीं है इसके बाद हम देखते हैं चार्ली कश्मीरा को अपने दिमाग से निकालने के लिए उस मोटी के घर पर चला जाता है और उसे पैसे दे कर उसकी गुफा का नमकीन पानी पीता है लेकिन ये सब करने के बाद भी वो कश्मीरा को नहीं भूल पा रहा था उसलिए वो अपने शहर को छोड़कर कुछ दिनों के लिए दूसरे शहर चला जाता है कुछ दिनों के बाद जब वो अपने घर पर वापस आता है तब उसकी एकस बाइफ उससे कहती है मैं जल्दी ही अपने बॉइफरेंड के साथ साधी करने वाली हूं शाम होने के बाद चारली फिर से उस बार में जाता है जहां पर उसकी मुलाकात फिर से कश्मीरा से होती है वो कश्मीरा से पूँचता है क्या तुमने मुझे मिस किया इसके बाद वो दोनों फिर से घर पर आ जाते है जब चारली कश्मीरा के करीब आता है तब वो देखता है कश्मीरा के गर्दन पर एक कट का निशान था चारली के पूँचने पर कश्मीरा उसे बताती ये सब कुछ मैंने खुद किया है क्योंकि मैं अपनी लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ ये सुनकर चारली बहुत गुस्से में आ जाता है फिर कश्मीरा उसे रिलैक्स करने के लिए किस करने लगती है इसके बाद हम देखते हैं अगले दिन चारली कश्मीरा को घुमाने के लिए सेंड बार में लेकर जाता है जहाँ पर चारली अक्सर पोईट्री लिखने के लिए जाता था चारली और कश्मीरा बीच के किनारे रेत पर एक दूसरे की प्यास हुजाते है इसके बाद चारली बहीं पर सो जाता है और कश्मीरा उसे अकेला छोड़ कर बहां से चली आती है इसके बाद जब चारली घर पर आता है तब वो देखता है उसकी एक्स बाइफ ने कमरे को छोड़ दिया था और अब वो अपने बॉइफरेंट के साथ शादी करके चली गई थी इसके बाद चारली अपने रूम के अंदर आता है जहां पर कश्मीरा बैट पर लेटी हुई थी चारली कश्मीरा से कहता है तुम्हें बहाँ से अकेले बापस नहीं आना था कश्मीरा उसे कुछ नहीं बोलती और एक लेटर देती है ये लेटर उसे प्रोड्यूशर ने दिया था जिसने काम के सिलसले में चारली को नियू और बुलाया था चारली कस्मीरा से कहता है मुझे बहाँ पर जाना होगा और मैं जल्दी ही तुम्हें भी वहाँ पर बुला लूँगा कस्मीरा अभी भी कुछ नहीं बोल रही थी इसके बाद चारली देखता है कस्मीरा ने अपनी गुफा पर एक मैटल किलिप लगाया हुआ है जो उसे काफी दर दे रहा था चारली ये देखकर बहुत ज़्यदा परिशान हो जाता है और वो कस्मीरा से ये सब करने की बज़य पूचता है तब कस्मीरा कहती है मैं नहीं चाहती अब कोई मेरे करीव आए इसके बाद चारली बहुत मुश्किल से उस मैटल किलिप को कस्मीरा की गुफा से बाहर निकालता है अगली सुबह चारली उस प्रोडूसर से मिलने के लिए जाता है लेकिन चारली को ड्रिंक्स करने की बहुत बुरी लट लग चुकी थी और अपनी हरकितों से बहां के दूसरे प्रोडूसर को भी वो परिशान कर रहा था ये सब देखकर प्रोडूसर चारली से कहता है तुम्हें प्रोडूसर की जरूरत नहीं तुम्हें एक अच्छे डॉक्टर की जरूरत है वो प्रोडूसर चारली को बाहर निकाल देता है इसके बाद चारली फिर से उसी बार में आता है जहां पर उसे पता चलता है कस्मीरा ने सुसाइड कर लिया है ये सुनने के बाद चारली चर्च में कस्मीरा की बाड़ी देखने के लिए जाता है यह सब देखने के बाद चारली की हालत और बुरी हो जाती है और वो दिन बाद सिर्फ डिरिंक्स करता रहता था इसके बाद वो सेंड वार में पहुंचता है जहाँ पर उस सेंड वार की मेड़ उसका बहुत अच्छे से ख्याल लगती है ऐसे ही कुछ दिन कुजर जाते हैं फिर एक दिन एक यंग लड़की चारली के पास आती है और वो उससे पूँचती है क्या तुम ही पोईट चारली हो तुम मेरे लिए कोई पोईट रीट करोगे इसके बाद चारली उसे टेच करते हुए कहता है इस सब के बदले में मुझे क्या मिलेगा फिर वो दोनों बीच के किनारे चले जाते हैं जहांपर चारली उसके लिए पोईट रीट करता है इसके बाद वो यंग लड़की चारली के सामने अपनी टांगे खोल देती है फिर चारली अपने ओजार को उसकी टांगों के बीच डाल देता है इसी के साथ मूबी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में